हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल और मैं आज फिर से आप सभी लोगों के बीच एक नए वीडियो के साथ आया हूं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक नई जॉब वैकेंसी के बारे में। तो आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को कंप्लीट देखना है बिना स्किप किए हुए, और साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। चलिए दोस्तों बिना देर के हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो एक बार फिर से मैं आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करना चाहता हूँ हमारे स्टडी चैनल में। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ ये कौन सी जॉब और वैकेंसी निकाली गई है। तो ये वैकेंसी जो है ओडिशा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है और इसमें जो आपका पोस्ट होने वाला है वो जूनियर असिस्टेंट का पोस्ट होने वाला है। और इसमें जो आपका बहाली होगा वो ग्रुप सी के अंदर बहाली होगा, जो कि लेवल फोर का आपको इसमें सैलरी मिलेगा। साथ ही साथ एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो जो लोग भी BE B-Tech किए हो वो सभी लोग इसमें अप्लाई कर सकते हो, और जो लोग भी फ्रेशर कैंडिडेट एवं जिनका डिग्री कंप्लीट हो चुका है वो सभी लोग इसमें एलिजिबल हो। तो आप लोगों को इसमें ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना है। और दोस्तों मैं आप सभी लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर हमारे स्टडी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन के घंटे को भी दबा लो ताकि आपको नए टेक्निकल और नॉन टेक्निकल से रिलेटेड सभी वीडियो की अपडेट आपके मोबाइल पर जल्द से जल्द मिल सके। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग जानेंगे नोटिफिकेशन के माध्यम से कि क्या हम लोगों को डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगे, कैसे हम लोग को अप्लाई करना है, पूरे फुल डिटेल में हम लोग जानेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ ओडिशा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जो कि मैंने आपको बताया है। और ये आपका जो पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट ग्रुप सी के अंदर पोस्ट आने वाला है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो डेट है यहाँ पे बाईस चार्ज रखा गया है। बाईस तारीख से ये अप्लाई होना शुरू हो जाएगा और इसका लास्ट डेट जो होने वाला है वो तेईस पाँच दो हज़ार बाईस तक रहेगा। तो अभी काफ़ी टाइम है, आप लोगों को इसमें जो लोग भी एलिजिबल हो आप लोगों को इसमें ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना है, क्योंकि जॉब बहुत अच्छी जॉब है। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं तो ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो लिंक होगा मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप लोग सिंपली जाके वहां से ओपन कर लेना। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो आपका यहाँ पे लास्ट डेट होने वाला है तेईस पाँच तक होने वाला है। और यहाँ पे जो नंबर ऑफ सीट जो है पंद्रह सीट यहाँ पे टोटल पंद्रह सीट यहाँ पे निकाला गया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो आपका इनिशियल अपॉइंट होगा, जैसे ही आप इसमें क्वालिफाई हो जाते हो तो आपका जो इनिशियल अमाउंट यहाँ पे पहले बनेगा वो तेरह हज़ार तीन सौ बनने वाला है। और साथ ही साथ आप लोगों को पे बैंड भी मिलेगा, जो कि आपका बनेगा बावन सौ से लेके दो बीस हज़ार दो सौ तक मिलेगा आपको। और इसमें आप लोगों को Grade Pay भी अवेलेबल किया जाएगा, उन्नीस सौ का Grade Pay भी आपको मिलेगा, जो कि लेवल फोर के अंदर आता है। तो ये सभी चीज़ इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है, तो आप लोगों को भी एक बार नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लेना है। फिर हम लोग आगे फिर यहाँ पे वैकेंसी पोजीशन देख सकते हो, जो लोग भी जिस कैटेगरी से आते हो वो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो जनरल वालों के लिए छः सीट रखा गया है, ईबीसी वालों के लिए एक सीट, एससी वालों के लिए तीन सीट और एसटी वालों के लिए पाँच सीट यहाँ पे रखा गया। टोटल जो सीट है पंद्रह सीट यहाँ पे रखा गया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे एक एक सीट जो है रिजर्व है एक सर्विसेज मैन के लिए, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे कुछ नोट यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया था, तो ये सब आपको पढ़ लेना। जो भी इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं आपको वो सब चीज़ बता देता हूँ। साथ ही साथ मैं इसमें एज की बात करूँ तो इसमें जो आपका मिनिमम एज होगा इक्कीस साल होना चाहिए और इसमें मैक्सिमम जो आपका एज होना चाहिए अड़तीस साल होना चाहिए, अड़तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि फर्स्ट डे ऑफ जनवरी 2022 तक ही वैलिड रहना चाहिए, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो ये आप अपना देख लेना। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। जो लोग भी S C, S T, E B C, women candidate या एक्स सर्विसेज मैन से बिलोंग कर रहे हो उन सभी लोगों के लिए पाँच साल का यहाँ पे एज रिलैक्सेशन रखा गया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो ये सब चीज़ आपको अपने से पढ़ लेना है कि क्या चीज़ मांगा जा रहा है। डेट ऑफ बर्थ जो आपका होना चाहिए वो हाई स्कूल के सर्टिफिकेट के अनुसार मिलाया जाएगा, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और साथ ही साथ मैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो मैंने बताया ही आप लोगों को शुरू में, जो लोग भी बी ई बी टेक किए हो वो लोग सभी लोग इसमें अप्लाई कर सकते हो। किसी भी ब्रांच से आपने अगर B E B tech किया है तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपसे कंप्यूटर स्किल का भी नॉलेज मांगा जा रहा है, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो इसमें जो आपका एग्ज़ाम फ़ी होगा, इसमें कोई भी एग्ज़ाम फ़ी नहीं लिया जा रहा है, सभी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एग्ज़ाम फ़ी फ्री है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। फिर मैं मेथड ऑफ सिलेक्शन की बात करूँ तो यहाँ पे मेथड ऑफ सिलेक्शन जो होगा आपका नीचे में सिलेबस दिया गया है, उसी सिलेबस से आपसे पहले क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसके बाद आपको कंप्यूटर पे प्रैक्टिकल टेस्ट भी फिर से लिया जाएगा। तो दो आपका इसमें एग्जाम होने वाला है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि प्लेसमेंट ऑफ एग्जामिनेशन जो आपका पड़ने वाला है भुवनेश्वर, कटक, संबलपुर, ये सब आपका यहाँ पे पड़ने वाला है, तो आप अपना यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे अदर एलिजिबिलिटी कंडीशन यहाँ पे कुछ रखा गया है, तो ये आप अपना पढ़ लेना। जो लोग भी इंडियन सिटीजन हो वही लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो ये सब आपको चीज़ दिया गया है, तो ये सब मुझे बताने का कोई ज़रूरत नहीं है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे कंडीशन ऑफ सर्विस ये सब कुछ दिया गया है, तो ये सब आपको अपने से पढ़ लेना है। फिर यहाँ पे भी आप देख सकते हो कंडीशन ऑफ रेगुलर अपॉइंटमेंट में कुछ यहाँ पे दिया गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें कुछ आपका डी ए ये और Grade Pay ये सब दिया जाएगा, तो ये सब यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है। फिर हम लोग यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ दिया गया है, तो ये सब आपको पढ़ लेना है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि क्या आपसे सर्टिफिकेट या डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा, तो ये सब आप अपना देख लेना। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो ये सब चीज़ जो है कुछ दिया गया है, तो ये सब आपको अपने से पढ़ लेना है। फिर हम लोग चलिए मैं आप लोगों को डायरेक्ट अब सिलेबस दिखाता हूँ। तो सिलेबस कैसे होगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि how to apply, कैसे आपको अप्लाई करना है, तो यहाँ पे आप वेबसाइट पे जाके आपको डायरेक्ट वहाँ से अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि कोई भी आपको इशू होता है इस, इस जॉब से रिलेटेड तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। कांटेक्ट का जो यहाँ पे टाइमिंग दिया गया है साढ़े दस से लेके डेढ़ बजे तक और फिर दो बजे से लेके पाँच बजे तक। कोई भी आपको दिक्कत हो रहा है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ऑनलाइन एप्लीकेशन जो शुरू होने वाला है बाईस तारीख से शुरू होने वाला है और इसका लास्ट डेट जो होगा तेईस तारीख, तेईस अगला महीना वाला तेईस, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यही आप लोगों का पेपर होने वाला है। पेपर तीन पेपर आपका होने वाला है, जो कि आपका टोटल जो मार्क्स का एग्जाम होगा वो चार सौ नंबर का होने वाला है, जो कि इंग्लिश से आप इंग्लिश एंड ओडिया में सौ क्वेश्चन रहेंगे तो आपको उसमें ऑप्शनल रहेगा, या तो आप ओडिया बनाओ नहीं तो इंग्लिश बनाओ। फिर जीके से पूछ पूछा जाएगा, मैथमेटिक्स से पूछा जाएगा और बेसिक कंप्यूटर स्किल से पूछा जाएगा। सभी में जो टाइमिंग यहाँ पे दिया गया है, इंग्लिश वालों में इंग्लिश वाले में दो घंटा, जन जीके वाले में एक घंटा और मैथ वाले में मैथ और कंप्यूटर वाले में यहाँ पे तीन घंटा दिया गया है। फिर यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि दो आपका यहाँ पे एक टेस्ट होगा। प्रैक्टिकल टेस्ट में आपसे बेसिक कंप्यूटर स्किल का पचास नंबर का पूछा जाएगा, जो कि आपको एक घंटा का टाइमिंग रहेगा। तो ये सब चीज़ आपको अपने से पढ़ लेना है कि कितना आपको नंबर लाना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और ये जो है इंग्लिश में पचास मार्क्स का पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा यहाँ पे आप अपना सिलेबस देख सकते हो, ग्रामर से यही सिलेबस से आपसे पूछा जाएगा। तो ये सब आप अपना से सिलेबस देख लेना, कंप्रीहेंशन से आपसे पूछा जाएगा, राइटिंग से पूछा जाएगा, तो ये सब आप अपना देख लेना। फिर ये सब जो भी है सब आपका ये सिलेबस है, तो आपको अपने से सिलेबस देख के और अच्छे से पढ़ लेना है। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को जो भी मैंने नोटिफिकेशन के माध्यम से बताया वो आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी होती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं तो अगर आपने टीडीपी के सोशल मीडिया को फॉलो नहीं किया तो उसको जरूर जाके फॉलो करो। डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक मैंने दे दिया है, तो वहाँ पे आप लोगों को फॉलो एवं ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि काफ़ी लोग ज्वाइन किए हैं तो वो सभी लोग फ़ायदे में हैं। तो आप लोगों को भी, जो लोग भी न्यू इस चैनल पर विजिट करो वो लोग ज़रूर से ज़रूर जाके वहाँ पर फॉलो एवं ज्वाइन करो। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं तो Autocad पे मैं बहुत ही जल्द एक प्लान पे वीडियो लाने वाला हूं। डिस्प्ले पे आप फोटो भी देख सकते हो, इसी पे मैं आपको फुल ड्राइंग का वीडियो लाने वाला हूं। जो लोग भी इस जॉब के माध्यम से आ रहे हो, जिनको भी कैड से रिलेटेड Autocad, Revit, STAAD Pro किसी भी सॉफ्टवेयर का नॉलेज आपको चाहिए, आप हमारे इस टीडीपी चैनल से ज़रूर जुड़ो, क्योंकि मैं इस चैनल पे सभी चीज़ अवेलेबल करवा रहा हूँ। कैड से रिलेटेड जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं, अगर आपको वो क्रैकिंग करवाना है तो आप हमारे ऑफिस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्प्ले पे आपको वो ऑफिस नंबर शो हो रहा होगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ले इजाज़त चाहते हैं, स्वस्थ रहें, अपने और अपने परिवार का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखें। So thank you so much दोस्तों।